Hello Baccho, ऑल एग्जाम प्रिपरेशन चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों आज मैं फिर BARC work assistant stage two का वीडियो लेकर आई हूं और यह वीडियो का चौथा पार्ट है। और बच्चों वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे एक ही बात कहना चाहूंगी, अगर मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक जरूर करें, क्योंकि आप लाइक करते हैं तो मुझे भी पता लगता है कि बच्चों को ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो मैं और भी बना के डालूं। और साथ साथ शेयर करें, जिन बच्चों को नहीं पता है उनको भी पता लग सके, और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो बच्चों बढ़ते हैं यहाँ। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, क्योंकि ये भी जो वीडियो है ये मॉक टेस्ट है और मॉक टेस्ट पर ही आधारित है ये, तो इससे आपको भी पता लगेगा कि हमारी कितनी तैयारी हो रही है। तो पढ़ते हैं बच्चों। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, बल का गुणनफल है। बल का गुणनफल है। पहला ऑप्शन दिया द्रव्यमान और वेग, दूसरा ऑप्शन दिया द्रव्यमान और त्वरण, तीसरा ऑप्शन है भार और वेग, चौथा ऑप्शन है भार और त्वरण। करिए आप लोग, यानी बल का गुणनफल है। पहला ऑप्शन है द्रव्यमान और वेग, दूसरा ऑप्शन है द्रव्यमान और त्वरण, तीसरा ऑप्शन है भार और वेग, चौथा ऑप्शन है भार और त्वरण। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बता रही हूं, इसका आंसर है द्रव्यमान और त्वरण। नेक्स्ट है बच्चों, एक परावर्तित दूरबीन में दर्पण किस प्रकार का होता है? एक परावर्तित दूरबीन में दर्पण किस प्रकार का होता है? पहला ऑप्शन है अवतल दर्पण, दूसरा ऑप्शन है उत्तल दर्पण, तीसरा ऑप्शन है प्रिज्म और चौथा ऑप्शन है अवतल और उत्तल लेंस। करिए। एक परावर्तित दूरबीन में दर्पण किस प्रकार का होता है? पहला ऑप्शन है अवतल दर्पण, दूसरा ऑप्शन है उत्तल दर्पण, तीसरा ऑप्शन है प्रिज्म, चौथा ऑप्शन है अवतल और उत्तल लेंस। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूं, इसका आंसर है अवतल दर्पण। नेक्स्ट है बच्चों, नेत्रदान में आंख के किस भाग को दाता से प्रत्यारोपित किया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है। नेत्रदान में आंख के किस भाग को दाता से प्रत्यारोपित किया जाता है? पहला ऑप्शन देखिए कॉर्निया, दूसरा ऑप्शन है लेंस, तीसरा ऑप्शन है रेटिना, चौथा ऑप्शन है पूरी आंख। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, कॉर्निया, लेंस, रेटिना और पूरी आंख। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूं, इसका आंसर है कॉर्निया। नेक्स्ट है बच्चों, ध्वनि की प्रबलता कंपन शरीर के साथ सीधे बदलती है। ध्वनि की प्रबलता कंपन शरीर के साथ सीधे बदलती है। पहला ऑप्शन दिया तीव्रता, दूसरा ऑप्शन है आयाम, तीसरा है पिच, चौथा है गुणवत्ता। करिए।
ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है आयाम। नेक्स्ट है बच्चों, थायरोक्सिन किससे स्रावित होता है? थायरोक्सिन किससे स्रावित होता है? पहला ऑप्शन है थी, थियामीन की कमी, दूसरा ऑप्शन है थियोलॉजिकल विरासत, तीसरा ऑप्शन है थायराइड ग्रंथियां और चौथा ऑप्शन है सांस लेने में इस्तेमाल होने वाली मांसपेशियां। क्वेश्चन को समझो, थायरोक्सिन किससे स्रावित होता है? पहला ऑप्शन है थियामीन की कमी, दूसरा ऑप्शन है थियोलॉजिकल विरासत, तीसरा है थायराइड ग्रंथियां और चौथा ऑप्शन है सांस लेने में इस्तेमाल होने वाली मांसपेशी। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, थायराइड ग्रंथियां। नेक्स्ट है बच्चों, किसी भी तेलीय फर्श पर चलना मुश्किल होता है। किसी भी तेलीय फर्श पर चलना मुश्किल होता है क्योंकि पहला ऑप्शन है फर्श खराब हो जाता है, दूसरा ऑप्शन है अधिक विरोध होता है, तीसरा ऑप्शन है घर्षण बल अधिक होता है और चौथा ऑप्शन है घर्षण बल बहुत कम होता है। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है घर्षण बल बहुत कम होता है। नेक्स्ट है बच्चों, एक जूल लगभग किसके बराबर होता है? पहला ऑप्शन है 0.28 कैलोरीज, दूसरा ऑप्शन है 0.32 कैलोरीज, तीसरा ऑप्शन है 0.24 कैलोरीज और चौथा ऑप्शन है 4.2 कैलोरीज। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, 0.24 कैलोरी। नेक्स्ट है बच्चों, प्रकृति में जल का शुद्धतम रूप है। प्रकृति में जल का शुद्धतम रूप है। पहला ऑप्शन है वर्षा जल, दूसरा ऑप्शन है झील का जल, तीसरा ऑप्शन है नदी का जल और चौथा ऑप्शन है समुद्र जल। प्रकृति में जल का शुद्धतम रूप है। पहला है वर्षा का जल, दूसरा है झील का जल, तीसरा ऑप्शन है नदी का जल और चौथा ऑप्शन है समुद्र जल। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, वर्षा का जल। नेक्स्ट है बच्चों, गैस और सूरज का तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? गैस और सूरज का तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? पहला ऑप्शन है प्लेटिनम प्रतिरोध थर्मामीटर, दूसरा ऑप्शन है पायरोमीटर, तीसरा ऑप्शन है गैस थर्मामीटर और चौथा ऑप्शन है वाष्प दाब थर्मामीटर। गैस और सूरज का तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? पहला ऑप्शन क्या है? प्लेटिनम प्रतिरोध थर्मामीटर, दूसरा है पायरोमीटर, तीसरा है गैस थर्मामीटर और चौथा है वाष्पदाब थर्मामीटर।
ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, पायरोमीटर। नेक्स्ट है बच्चों, ऊष्मा की एसआई इकाई क्या है? ऊष्मा की एसआई इकाई क्या है? पहला ऑप्शन है कैलोरी, दूसरा है जूल, तीसरा है केल्विन, चौथा इनमें से कोई नहीं। करो। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, जूल। नेक्स्ट है बच्चों, राष्ट्रीय प्रतीक के तहत आने वाले सत्यमेव जयते शब्द किस ऐतिहासिक कार्य से लिए गए हैं? क्वेश्चन को पुनः रिपीट करती हूँ, राष्ट्रीय प्रतीक के तहत आने वाले सत्यमेव जयते शब्द किस ऐतिहासिक कार्य के लिए लिए गए हैं? पहला ऑप्शन है भागवत गीता, दूसरा ऑप्शन है मुंडका उपनिषद, तीसरा ऑप्शन है रामचरितमानस और चौथा ऑप्शन है ऋग्वेद। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, मुंडका उपनिषद, मुंडका उपनिषद। नेक्स्ट है बच्चों, भारतीय संविधान के किस भाग में यूपीएससी से संबंधित प्रावधान है? भारतीय संविधान के किस भाग में यूपीएससी से संबंधित प्रावधान है? पहला ऑप्शन दिया भाग चौदह, दूसरा ऑप्शन है भाग ग्यारह, तीसरा ऑप्शन है भाग पंद्रह और चौथा ऑप्शन है भाग दस। भारतीय संविधान के किस भाग में यूपीएससी से संबंधित प्रावधान है? पहला क्या है? भाग चौदह, भाग ग्यारह, भाग पंद्रह और भाग दस। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, भाग चौदह। नेक्स्ट है बच्चों, दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली पहली महिला रजिया सुल्तान किस सुल्तान की बेटी थी? दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाली पहली महिला रजिया सुल्तान किस सुल्तान की बेटी थी? यहाँ पर पहला ऑप्शन है मोहम्मद गौरी, दूसरा है मोहम्मद गजनी, तीसरा ऑप्शन है इल्तुतमिश, चौथा है अलाउद्दीन खिलजी। करो। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश की बेटी थी। नेक्स्ट है बच्चों, grand trunk, grand trunk road किस शासक के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? ग्रैंड ट्रंक रोड किस शासक के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? पहला है शेरशाह सूरी, दूसरा है बाबर, तीसरा है शाहजहां और चौथा है अकबर। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, शेरशाह सूरी। नेक्स्ट है बच्चों, दुनिया का सबसे बड़ा गुंबद गोल गुंबद कहाँ स्थित है? दुनिया का सबसे बड़ा गुंबद गोल गुंबद कहाँ स्थित है? पहला दिया है ऑप्शन डेमस्कस, दूसरा ऑप्शन है इस्तांबुल, तीसरा ऑप्शन है काहिरा और चौथा है बीजापुर। दुनिया का सबसे बड़ा गुम्बद, गोल गुम्बद कहाँ स्थित है? डम, डमस्कस, इस्तांबुल और काहिरा और बीजापुर। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ। इसका आंसर है बीजापुर। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे पुराना राजवंश था? निम्नलिखित में से कौन भारत का सबसे पुराना राजवंश था? पहला ऑप्शन है मौर्य, दूसरा गुप्ता, तीसरा कुशाना और चौथा कन खानवा। पहला मौर्य, दूसरा गुप्ता, तीसरा कुशाना, चौथा खानवा। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, मौर्य वंश। नेक्स्ट है बच्चों, निम्नलिखित में से किसका नाम देवनामा प्रियादासी था? निम्नलिखित में से किसका नाम देवनामा प्रियादासी था? पहला है मौर्य किंग अशोक, दूसरा गौतम बुद्ध, तीसरा है मौर्य, मौर्य किंग चंद्रगुप्त मौर्य, दूसरा है भगवान महावीर। निम्नलिखित में से किसका नाम देवनामा प्रियासी था? पहला है मौर्यान किंग अशोका, दूसरा गौतम बुद्ध, तीसरा मौर्य किंग चंद्रगुप्त मौर्य और चौथा है भगवान महावीर। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, king Ashoka, Mauryan king Ashoka. Next है बच्चों, कंचनजंगा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? कंचनजंगा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? चारों ऑप्शन सामने, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान, सिक्किम। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, सिक्किम। नेक्स्ट है बच्चों, दुनिया के किन दे, दो देशों के बीच सबसे लंबी भूमि सीमा है? दुनिया के किन दो देशों के बीच सबसे लंबी भूमि सीमा है? पहला है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, दूसरा है भारत और चीन, तीसरा है स्विट्जरलैंड और इटली, चौथा है कनाडा और यूएसए। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, कनाडा और यूएसए। नेक्स्ट है बच्चों, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। पहला दिया नर्मदा, दूसरा गोदावरी, तीसरा महानदी, चौथा कावेरी। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, गोदावरी। नेक्स्ट है बच्चों, भारत का सबसे पश्चिमी देशांतर किस राज्य में निहित है? भारत का सबसे पश्चिमी देशांतर किस राज्य में निहित है? पहला राजस्थान, दूसरा गुजरात, तीसरा महाराष्ट्र, चौथा मध्य प्रदेश। चारों ऑप्शन सामने, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, गुजरात। नेक्स्ट है बच्चों, भारत की सबसे बड़ी लेगून झील है। भारत की सबसे बड़ी लेगून झील है। पहला ऑप्शन डल झील, दूसरा छिल, छिलका झील, तीसरा पुलिकट झील, चौथा मानसरोवर।
ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, छिलका झील। नेक्स्ट है बच्चों, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, असम। चारों ऑप्शन सामने, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, असम। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, कर्नाटक। नेक्स्ट है बच्चों, सतपुड़ा रेंज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सतपुड़ा रेंज की सबसे ऊंची चोटी, पहला धूपगढ़, दूसरा गुरु शिखर, तीसरा अनामुड़ी, चौथा महेंद्रगिरी। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, धूपगढ़, धूपगढ़। नेक्स्ट है बच्चों, भारत का सबसे बड़ा मिट्टी बांध कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध कौन सा है? पहला तुंगभद्रा बांध, दूसरा नागार्जुन सागर बांध, तीसरा सरदार सरोवर बांध, चौथा बाणासुर सागर बांध। भारत का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध कौन सा है? तुंगभद्रा बांध, नागार्जुन सागर बांध, तीसरा सरदार सरोवर बांध, चौथा बाणासुर सागर बांध। ठीक है बच्चों, इसका आंसर बताती हूँ, बाणासुर सागर बांध। तो बच्चों आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद बच्चों, बहुत बहुत।